नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं सोनू चौधरी और इस वक्त मैं मौजूद हूं गांव मंसिया में। एक नई प्रजाति का आज हम रिव्यू करने वाले हैं, क्योंकि ये प्रजाति अपने आप में काफ़ी अनोखी प्रजाति है। इसके पत्ते जो हैं पान के पत्तों की तरह हैं। पिछली बार भी आपने वीडियो देखा होगा जो मैंने आपको बताया था, लेकिन उसके बारे में पूरी जानकारी नहीं दी पाई दे गई थी किसानों द्वारा। लेकिन आज की आज की वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है, क्योंकि आज जो है यहाँ पर किसान के द्वारा एक नई प्रजाति जो कि बताई गई है अंबर डिलाइट इक्यावन चौहत्तर, जो कि महिंद्रा कंपनी की है। दूसरी की गई है कुफरी आनंद, जो कि सी पी आर आई की है। पहले आप ये देख लीजिए, ये जो आप देख रहे हैं ये है अंबर डिलाइट यानी कि महिंद्रा का इक्यावन चौहत्तर, और उसके बाद में अगर यहाँ देखें तो ये है सी पी आर आई का आपका कुफरी आनंद। ये दो प्रजाति इनके द्वारा आज गांव मनसिया में इनके द्वारा की गई हैं। फिलहाल जो अभी इनके बारे में हम विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पर जो है अंबर डिलाइट के लिए आपके किसान जो हैं काफ़ी उत्सुक हैं कि अंबर डिलाइट होता कैसा है। काफ़ी किसान आए हैं यहाँ पर, मुख्य किसान भी मौजूद हैं जिनका खेत है। अंबर डिलाइट की एक जो खूबी होती है वो होती है पत्तों का चौड़ा होना, यानी कि आप खुद देख लीजिए ये पत्ते जो चौड़े हैं इनका जो कारण है ये यही पोषक तत्वों का ग्रहण करते हैं और इसी से उनके भोजन की प्राप्ति होती है और ऑटोमेटिकली फिर जो है भोजन जो है पौधा जो है एब्जॉर्ब करता है और एब्जॉर्ब करने के बाद में इसका जो है ट्यूबों का विकास होता है। तो आज हम इस अंबर डिलाइट के बारे में किसानों से जानेंगे और उसके बाद में आपको पूरे फीडबैक देंगे, लेकिन उससे पहले आप अंबर डिलाइट के बारे में थोड़ा विस्तृत से जान लीजिए। देखिए अंबर डिलाइट का पौधा देखिए पहले, ये इसकी जो हाइट है, थोड़ा कैमरा में नीचे आइए, देखिए यहाँ से मैं दिखाता हूँ। ये देखिए एक फीट, एक फीट के बाद में थोड़ा यहाँ से चलेंगे दो फीट और यहाँ से चलेंगे ये, अगर कुल मिला के देखे जाए तो ये देखिए ढाई फुट का ये पौधा अंबर डिलाइट का हो जाता है। और अगर आप इसे देखें सर्दी कितनी कड़ाकेदार पड़ रही है, फिर भी इसके पास में कोई भी साइड इफेक्ट यानी कि सर्दी का नहीं आ रहा है। और अगर इसके तने की बात करें तो देखिए तना जो है कितने व्यास में है, यानी कि अभी हरा हुआ है। और ये जो फसल है, जबकि हाइब्रिड में बताते हैं कि जो वो हो जाता है साठ साठ पैंसठ दिन पर मुरझाना शुरू हो जाता है, लेकिन इसको देखने के बाद में कहीं भी आप ये नहीं मान सकते हैं कि ये जो है कोई मुरझापन यहाँ पर आज आ गया हुआ है इसमें। और पत्ते देखिए क्या स्वस्थ बने हुए हैं। इसे हम ट्यूब का देखेंगे, इसके अंदर कितने वो हैं, ट्यूब का विकास हुआ है और कितना ये पौधा जो है ग्रोथ कर रहा है। और अभी तक किसानों द्वारा बताया गया है कि इसमें हमारे द्वारा कोई भी ग्रोथ रेगुलेटर या प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर या कोई भी ऐसा दवाई नहीं लगाई गई जिससे पौधा जो है वो करे। जितना महिंद्रा जेड पी सी ने जो दावा किया था वो बिल्कुल खरा यहाँ पर किसानों द्वारा देखा गया है कि जो बताया गया है वो वास्तविक रूप से है, कोई भी दवाई का अभी प्रयोग नहीं किया है। जो नेचुरली ग्रोथ कर रहा है पौधा वो नेचुरली ग्रोथ कर रहा है। मेरे साथ में किसान मौजूद हैं, जरा इनसे ही बात कर लेता हूँ। नमस्ते सर।
नमस्ते सर।
आ, क्या नाम है आपका?
दयाल सिंह।
कौन सी प्रजाति लगाए हैं आप?
अमर डिलाइट महिंद्रा में।
ये अंबर डिलाइट, दूसरा तो फ्री आनंद यानी सी पी आर आई वाला।
आनंद कुफरी। जी।
तो सी पी आर आई और ये इसमें आपको सबसे अच्छा कौन सा इस समय पर लग रहा है?
ये अच्छा लग रहा है अमर डिलाइट महिंद्रा।
अंबर डिलाइट। तो, तो इसका क्या खूबी है?
खूब ये लागत कम दी है अभी और पत्ते इसके अच्छे अभी इसमें कोई शिकायत नहीं है।
तना भी इसका मोटा है खूब।
तना भी अच्छा है।
देखिए मेरे साथ में किसान जो हैं वो पूरी तरीके से बता नहीं पा रहे हैं। मेरे साथ में दादा मौजूद हैं, मैं ताऊ जी से पूछ लेता हूं। ताऊ जी, आप बड़ा प्रसन्न हो रहे हैं अंबर डिलाइट को देखकर, क्या कारण है? और आप जरा विस्तार।
कि हमारी फ़सल बहुत बढ़िया है। तना इसका क्या था खूब मोटा है। ढाई फीट की ऊंचाई है इसकी। कोई भी रोग का प्रकोपण नहीं है और अभी तक दवाई भी लगी नहीं है। बहुत कम लागत से का आता है इसमें पैदावार बम्पर है। भैया
पैदावार तो हम देखेंगे इसे उखाड़ के, लेकिन ताऊ जी मुझे आप ये बताइए, इस तरीके के नए नए जो आपके गांव मनसिया के लोग नई नई प्रजाति के आलू करते हैं, वो ये सोच क्या दर्शाती है कि कम ज़मीन होते जो उत्पादन क्षमता गिर रही है उसमें हाइब्रिड या ऐसे बीजों का चुनाव किया है जिससे पैदावार अधिक निकले और उपज का अच्छा दाम मिले किसान को।
वो इक्यावन चौहत्तर बहुत बढ़िया बीज है, महिंद्रा कंपनी का है। हमने पहली बार लगाया है, इसलिए कहा था इसकी आप रिज़ल्ट बहुत हाई है।
रिजल्ट हाई है। पेड़ तो वैसे ही स्वस्थ नजर आ रहा है ताऊ जी।
स्वस्थ नज़र आ रहा है, कोई भी रोग का प्रकोपण नहीं है इसमें, कोई दवाई नहीं लगी है और बहुत बढ़िया पैदावार है।
जैसे अन्य हाइब्रिड की अगर बात करें तो वहाँ पर देखने को मिलता है कि पत्तियों पर सुकड़ापन आ जाता है या
सुकड़ापन आ जाता है, इस पर कोई सुकड़ापन नहीं है। बहुत चौड़ी पत्ती है, देखो भाई,
देखिए किसान साथियों, यहाँ पर देखिए पत्तियों का चौड़ा,
देखो कितनी चौड़ी पत्ती है, कोई भी रोग का नहीं है प्रकोप। सर्दी बहुत पड़ रही है, स्वस्थ पेड़ है।
यानी कि कुल मिला के ताऊ जी मैं हम ये कह सकते हैं किसान को, किसानों को कि ये जो पौधा है वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ये पत्तियां ही उसका भोजन बनाती हैं, तभी अंदर जाके इसका प्रोडक्शन अच्छा निकलता है।
प्रोडक्शन हो अच्छा प्रोडक्शन निकलता है इसमें, बढ़िया निकलता है।
अ, मेरे साथ में एक और किसान मौजूद हैं, यहीं पे देखने के लिए आए थे ये लोग जो हैं अंबर डिलाइट को पहली बार, और मुझे भी अंबर डिलाइट के बारे में ये देखिए हमारे मास्टर साहब हैं, इनका ही ये खेत है। इन्होंने बताया था कि तो आप बहुत दूर दूर खेतों के लिए भागते रहते हो, कि किसानों को बताते रहते हो कि नई फसल आई है, इसे लगाइए, प्रोडक्शन अच्छा निकलेगा, आपकी कमाई भी अच्छी होगी। तो आप नज़दीकी आपके पास में ही है गाँव मनसिया, वहाँ पे आइए, मैं आपको मेरे द्वारा जो अंबर डिलाइट लगाई गई है उसे मैं आज दिखाऊंगा। जब वास्तविक रूप से पहले खेतों का निरीक्षण किया गया, उसके बाद में ये स्पष्ट हुआ कि अंबर डिलाइट जो है वास्तविक रूप से अच्छी पैदावार देती है। तो मेरे साथ में किसान मौजूद हैं। नमस्ते ताऊ जी, क्या नाम है आपका?
नमस्ते साहब। कप्तान सिंह।
अ, कप्तान सिंह जी, ये तो पूरे ही कप्तान है, यानी कि किसानों के ही कप्तान नजर आ रहे हैं। ऐसी क्या बात नजर आई है जो आप इस बीज को देखने के लिए चले आए?
ये बढ़िया बताया जो बढ़िया चल रही है क्वालिटी अच्छी है।
क्वालिटी अच्छी है। अ, कौन कौन सा आलू है ये?
अंबर डिलाइट है चौहत्तर इक्यावन है इसका नाम।
और जो
नहीं आप बताइए।
यही बताइए फिर तब पढ़े लिखे अच्छा अच्छा हाँ।
नहीं अच्छा बा, आ, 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 आप सभी एक जो एक वो हैं। तो ये बताइए इसका जो देखना है जो पेड़ देखा है आपको क्या लगा है?
इसमें कोई रोग धोग नहीं है और सब में रोग धोग आ गए। और पर इस जब आलू में अभी कोई रोग धोग नहीं है।
यानी ये रोग पर रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है।
अभी निरोग है।
तो मेरे साथ में एक भैया मौजूद हैं मैं भैया से ही पूछ लूँगा कि भैया इस समय पर जो आप देख रहे हैं जो अंबर डिलाइट क्या जो पहले नाम बताइए इसका फ़सल का पहले।
डिलाइट महिंद्रा आलू है।
आ, तो नीचे आइए भैया थोड़ा कैमरा में लोग देखना चाह रहे हैं आप लोगों को, को कौन सा को, कौन से उसका है?
इक्यावन चौहत्तर नंबर है आलू का और अमर डिलाइट।
आलू का अंबर डिलाइट। तो इसका जो आपको क्या अच्छा लगा है आप मुझे ये बता दीजिए।
ये आलू देखने में ठीक है और रोग वोग भी नहीं है इस आलू में। लंबाई भी अच्छी है, देखने में भी ठीक है और लगता है कि आलू होने में भी अच्छा होगा और ठीक है मतलब आलू देखने में बढ़िया है।
देखने में बढ़िया है। देखने में बढ़िया है या प्रोडक्शन भी बढ़िया है?
नहीं, प्रोडक्शन भी बढ़िया है आलू की। मुझे लगता है कि और और आलूओं के मुताबिक ये आलू ठीक है।
तो इसका जो पैदावार जो है वो बताई गई थी साठ से सत्तर कट्टे का बीघा लेकिन इस फ़सल को देखने के बाद में थोड़ा ऊपर भी जा रही है। क्या लग रहा है?
हाँ।
हाँ तो अस्सी अस्सी नब्बे करीब निकलेगा।
नहीं निकलना चाहिए अस्सी के लगभग तो।
अस्सी के लगभग। क्या कह रहे थे ताऊ जी?
हाँ बिल्कुल।
अस्सी नब्बे करीब निकलेगा ये।
अस्सी के नब्बे के।
हाँ।
अच्छा तो ताऊ जी अब खोद के देख देख लेते हैं अंबर डिलाइट का क्या प्रोडक्शन है। चलिए खोद दिए एक पेड़ उखाड़ के दिखाइए ताऊ जी और मैं इनसे ही कहूँगा कि जो भी आपको अच्छा लगे आप जो है उसे ही खोद के दिखा दीजिए कि कौन सा है। खोलो।
तो ये आलू जनसंख्या कम थी।
देखिए किसान साथियों यहाँ पर आपने चाचा ने ये आलू खोदा है और देखिए महिंद्रा डिलाइट जितना दावा करती है उतना ही आलू का साइज़ देख लीजिए और आलू के ट्यूब भी देख लीजिए आपको खुद एहसास हो जाएगा कि आलू जो है वास्तविक रूप से महिंद्रा ने इतना आलू यहाँ पर जो दावा किया है वो निकल सकता है। निकाल दीजिए इसे।
आलू तो भी अब काफ़ी है।
हाथ पर ज़मीन ले लो सबने।
देखिए अब किसान साथियों
एक पेड़ एक पौधे के आलू हैं।
अरे अभी तो यहाँ पे।
एक पौधे के किसान साथियों अंबर डिलाइट का हमने एक पौधा खोल के देखा है और एक पौधे में लगभग यहाँ पर आलू ताऊ जी गिनेंगे कितने आलू इसमें अंबर डिलाइट में निकले हैं। एक एक करके काउंट कीजिए पूरा किसान देखना चाहेगा कि एक पेड़ के नीचे अंबर डिलाइट में कितने निकले हैं और कितना इस पर ट्यूब है। गिन के बताइए।
एक दो तीन चार पाँच छः सात और जी कहीं सा नीचे। आठ चौदह आलू हैं साहब।
चौदह आलू हैं।
और इस पे पेड़ पे कितने लग रहे हैं भैया?
पेड़ पे तो अभी बहुत काफ़ी लग रहे हैं।
पेड़ पे अभी दस बारह आलू पेड़ पे भी हैं लेकिन छोटे हैं अभी।
पेड़ पे तो दस आलू
अभी फूल नहीं पाए हैं पूरी तरह पूरे तरीके से फूल नहीं पाए हैं अभी टाइम लेगा।
हाँ तो कुल मिला के
अभी हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल आराम से लगभग बीस
कुल मिला के अठारह बीस आलू एक पेड़ के नीचे।
बीस बाईस आलू हैं।
बाईस आलू हैं।
बीस बाईस आलू हैं खूब।
और इसका जो पेड़ का लेंथ देखना कितना है ज़रा बताएँ दिखाइए इसे पूरा दिखा दीजिए।
पेड़ की पेड़ की लंबाई लगभग दो ढाई फुट की लंबाई है और अभी लंबाई बढ़ने के और भी आसार हैं।
दो फुट के करीब है।
और आलू भी ठीक है।
और फ़सल भी पूरी तरह से स्वस्थ है।
स्वस्थ है निरोग है कोई रोग नहीं है इसमें दवाई लगी भी
हाँ फ़सल स्वस्थ है बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है निरोग है बिल्कुल।
हाँ।
नहीं है।
निरोगी है।
जी हाँ।
तो देखिए हाँ किसान साथियों मैं आपको बता दूँ कि हमारे जो मार साहब हैं इनके द्वारा ये अंबर डिलाइट लगाई गई है और आलू देखिए कितना शाइनिंग वाला आलू है।
दयालु माँ साहब का है मनसा वालों का।
यानी कि अगर आप देखना चाहें ना कि सैंतीस सतानवे या हाइब्रिड में कोई भी ले लें तो आपको इतना शाइनिंग वाला आलू नहीं मिलेगा जितना जो है अंबर डिलाइट का। और देखिए दूसरा कारण क्या है, महिंद्रा ने राउंड टाइप यानी गोल टाइप में ये आलू दिया है। और इसे अगर आप देखें ना संगम या सैंतीस सतानवे कोई इसे ये भी नहीं बताएगा कि ये जो अंबर डिलाइट है, तो ये जो है सैंतीस सतानवे के रूप में चला जाएगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल दिखने में ऐसा ही महसूस हो रहा है।
लेकिन
सैंतीस सतानवे जैसा दिख रहा है और वैसे भी हमारे दयालु मास्टर साहब का आलू है तो उनकी तो किस्मत आजकल वैसे भी चमक रही है। और हाँ बिल्कुल। और हमें इस बात की बहुत खुशी है कि मास्टर साहब के खेत में आलू बहुत दमदार है और आलू की ग्रोथ भी अच्छी है और आलू खोदने के बाद बावजूद हमने देखा है तो एक पौधे में लगभग बीस बाईस आलू भी निकल मिले हैं और अभी छोटे छोटे पौधों की जड़ में लगे हुए हैं जो कि अभी फूलने में थोड़ा सा टाइम और लेगा वो। तो कुल मिला के यह कि फ़सल जो है बिल्कुल स्वस्थ है और ठीक है।
किसानों के लिए क्या कहना चाहेंगे जो कि अन्य हाइब्रिड आलू करते हैं और जो नया आलू करने की सोच रहे हैं कि भाई हमें नया आलू करना है?
मेरे ख्याल से तो ये जो आलू ठीक है महिंद्रा का और इसका बीज भी बहुत अच्छा रहेगा। और हमारे मास्टर साहब भी बोल रहे हैं कि अगर किसी को अगर अगली बार बीज की अगर आवश्यकता हो तो हमसे ले सकते हैं वो, क्योंकि उनके पास में थोड़ा सा बीज फालतू भी है तो वो दे भी देंगे आपको।
यानी कि अगली बार जब मिलेगा तब आप लोग इनसे खरीद सकते हो। किसान साथियों दयाल सिंह मास्टर गांव मनसिया, तो यही था मेरे साथ में आपने जाना अंबर डिलाइट।
दयाल सिंह साहब मनसा वालों।
यहाँ पर ये देखिए मैं आपको एक बार फिर दोबारा इस इक्यावन चौहत्तर का रिव्यू करा देता हूँ।
हमारे मास्टर साहब मिठाई और खिलाएँगे सबको एक एक।
जो देखिए फसल कितनी स्वस्थ है। तो ऐसे में पारंपरिक फसलों की अपेक्षा अगर आप महिंद्रा एच जेड पी सी का ये बीज लगाते हैं तो निश्चित रूप से आप लोगों को फ़ायदा होने वाला है। तो ऐसे में अगर आपको बीज चाहिए तो इनसे संपर्क कीजिएगा। बहरहाल मेरे साथ में इतना ही। ताज़ा तरीन वीडियो देखने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।